तो बच्चों, हमने देखा कि यहाँ पर विभिन्न स्थानों से खुदाई में मिली पुरातन प्रतिमाओं तथा स्थानीय लोक कलाओं का अनूठा संगम है। यहाँ पर अल्मोड़ा के बस स्टैंड के पास ही गोविंद वल्लभ पंत राजकीय संग्रहालय है, जिसे हम म्यूजियम कहते हैं। तो वहाँ कुमाऊं के इतिहास की, संस्कृति की झलक मिलती है। यहाँ जो उत्खनन हुआ है तो उसमें से बहुत सारी प्रतिमाएं मिली है, वो प्रतिमाएं भी यहाँ हमें देखने को मिलती है और यहाँ स्थानीय लोक कलाओं का अनूठा संगम यहाँ देखने के लिए हमें मिलता है। बच्चों, यहाँ आपको मौलिक सृजन में दिया है कि विश्व के प्रसिद्ध किन्हीं पांच जलप्रपातों का सचित्र जानकारी, ये देखिए यहाँ आपको दिया है कि विश्व के प्रसिद्ध किन्हीं पांच जलप्रपात प्रपातों की सचित्र जानकारी का संकलन करो। अब पहाड़ी जो होते हैं, पहाड़ों की चट्टान से गिरने वाली नदी या नालों को हम जलप्रपात कहते हैं। और अगर वो जो धारा होती है वो अगर बड़ी होती है तो उसे हम महाजलप्रपात कहते हैं और छोटी है तो पतली जलप्रपात कहते हैं। तो किन्हीं पांच जलप्रपातों की सचित्र जानकारी का संकलन आपको करना है, ये मौलिक सृजन में करना है। उसके बाद हम लेसन आगे देखते हैं कि ब्राइट एंड कॉर्नर, यह अल्मोड़ा के बस स्टेशन के बस स्टेशन से केवल दो किलोमीटर की दूरी पर एक अद्भुत स्थल है। इस स्थान से उगते और डूबते हुए सूर्य के दृश्य देखने हजारों मील से प्रकृति प्रेमी आते हैं। अब ये क्या है bright and bright and corner? Almora station से केवल दो मीटर के, दो किलोमीटर की दूरी पर ये स्थल है ब्राइट एंड कॉर्नर। यहाँ से क्या देखा जा सकता है? आपको यहाँ क्या देखने को मिलता है? यहाँ से आपको सूरज, उगते हुए सूरज को भी आप यहाँ से देख सकते हो और डूबते हुए सूरज को भी आप यहाँ से देख सकते हो। और ये दृश्य जो होता है वो बहुत ही सुंदर दिखाई देता है और इसे देखने के लिए हज़ारों निसर्ग प्रेमी जो है, प्रकृति प्रेमी जो है वो आते हैं। बाद में लेखक कहते हैं कि रात हमने पहाड़ी भोजन का आस्वाद लिया। रात को इन्होंने पहाड़ी भोजन का आस्वाद लिया। पहाड़ी भोजन बहुत ही स्वादिष्ट होता है। और तीसरे दिन सवेरे अल्मोड़ा से पाँच किलोमीटर की दूरी पर स्थित कालीमठ चल दिए। अल्मोड़ा के पास पाँच किलोमीटर दूरी पर एक कालीमठ है, वहाँ ये चल दिए। कालीमठ ऐसा स्थान है जहाँ से अल्मोड़ा की खूबसूरती को जी भरकर निहारा जा सकता है, क्योंकि ये अल्मोड़ा से भी ऊपर है। वहाँ आप चले जाने पर अगर आप ऊपर से अल्मोड़ा का प्राकृतिक सौंदर्य देखते हैं तो वो और भी सुंदर दिखाई देता है और अधिक सुंदर दिखाई देता है। इसीलिए ये कालीमठ गए और कालीमठ के पास ही कसार देवी मंदिर है, वहाँ से हम लोग बिनसर गए। यानी ये लोग कालीमठ के पास के कसार देवी गए और वहाँ से ये लोग बिनसर गए। तो बच्चों, इसमें जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया था कि आपको मौलिक सृजन में क्या करना है, उसी तरह श्रवणीय में आपको दिया है कि पर्यटन के अपने अनुभव कक्षा में सुनाओ तथा मित्र के अनुभव सुनो।
आपके मित्र भी बहुत सी ऐसी जगह होंगी जहाँ घूमने के लिए गए होंगे, पर्यटन के लिए गए होंगे और आप भी गए होंगे। तो एक दूसरे के अनुभव एक दूसरे के साथ कक्षा में ज़रूर बांटो। तो बच्चों, आज की कक्षा में सिर्फ इतना ही। मिलते हैं अगली कक्षा में, तब तक के लिए धन्यवाद।